आपने हमें इस चैनल पे बहुत सी गाड़िया पीपेफ करते वे देखी हूंगी अलग-अलग प्रैंड की, अलग-अलग सेग्मेंट की बढ़ आज हमारे पास पहली बार आई है फुल इलेक्ट्रिक बीस्ट यह Mercedes EQS 580 फुल प्रोडेक्शन फिल्म अप्लिकेशन के लिए इस वीडियो में हम आपको इस गाड़ी पे प्रोडेक्शन फिल्म अप्लिकेशन होते वे तो दिखाएंगे ही बढ़ साती साथ हम यह भी डिसकस करेंगे कि वाइट कास पे PPF लगाने के क्या फाइदे हैं और क्या नुकसान और अगर आप भी एक वाइट कलर की कार खरीद रहे हैं तो क्या उस पे PPF कराना चाहिए या नहीं रोटो मोटी में आपका स्वागत है मेरा नाम है रागव चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अब इमाजिन करें कि आप हमारे ये वाला वीडियो एक ब्रैंड न्यू आइपाड प्रो पर देख रहे हो वह भी अमेजिंग साउंड और डिस्प्ले क्लारिटी के साथ सपना लगता है ना यह सपना सच भी हो सकता है जानने के लिए इस वीडियो को इन तक जरूर देखि सबसे बड़ा को सबसे बड़ा कुस्चिन और मित जो लोगों के मन में रहता है वो होता है येलोनेस के बारे में और इस वीडियो में भी हम वही डिज्करस करेंगे पर ये यलोनेस इस पर भी depend करेगी कि आप कौन से किसम का product अपनी गाड़ी पर apply करवाते हैं अब market में usually आपको तीन किसम के products मिलेंगे जैसे की PVC, TPH और TPU PPF अब सबसे lower quality का जो PPF है वो PVC PPF है और market में अभी जो सबसे best technology available है वो TPU PPF है और सारे ही PPF के yellow turn होने के chances हैं बट जो अच्छे quality के PPF रहते हैं उनमें visible signs of yellowness over time आते हैं जाकि PVC PPF या फिर low quality के PPF बहुत जादा yellow turn कर सकते हैं almost instantly और जहां तक की environmental conditions की बात है PPF के yellow होने के technically दो reasons हैं पहला reason है prolonged exposure to sun and UV और दूसरा reason है dust, grime and contamination on top layer तो environmental damages से होने वाली yellowness से आप अपनी गाड़ी को बचा सकते हैं तो जितना जादा possible हो अपने गाड़ी को clean रखे और साथी साथ गाड़ी को covered parking में पाक करें जहां तक की white गाड़ियों पर PPF application की बात है तो white cars पर PPF apply करना सबसे टफ होता है क्योंकि छोटे से छोटा dust या contamination या कोई fleck इस पर उठके दिखता है और PPF apply हो जाने के बाद यह dust packs permanent हो जाते हैं जब तक कि आप उस PPF को remove नहीं करते इसलिए white cars पर PPF apply करने का procedure एकदम precise और spot on होना चाहिए पर white cars पर PPF apply करने का एक फायदा भी है कोई छोटा application error या फिर unavoidable stretch marks PPF apply करते वह अगर आए हो तो वो white color पर completely invisible रहते हैं अब बात करते हैं इस video के main question की कि आपने एक नहीं गाड़ी खरीदी है और उसका color white है तो क्या आपको उस पर PPF apply करना चाहिए यह actually depend करेगा इन तीन points पे तो point number one है कि PPF apply करने से आपकी गाड़ी पे आपको क्या benefits देखने को मिलेंगे point number two है कि आपको अपनी white color की car पे PPF apply करने से क्या नुकसान देखने को मिलेंगे point number three है कि आप कौन से segment की गाड़ी खरीद रहे हैं और आपका budget कितना है अगर आपका में मोटिव है अपनी गाड़ी के paint को heavy duty damages से बचाना then PPF is the product for you. PPF आपको offer करता है resistance against vandalism और intentional damages stone chippings, key marks, chemical, acid rain and minor damages plus अच्छे quality के TPU PPF apply करने से आपको मिलती है self-feeling abilities जिसका मतले भी है कि गाड़ी धोने से जो swirl marks आते हैं जिससे गाड़ी का paint dull दिखने लगता है वो swirl marks अपने आप गायब हो जाते हैं तो गाड़ी का gloss लंबे टाइम तब के लिए retained रहता है और गाड़ी बहुत प्रेजेंटेबल लगती है तो चलिए बात करते हैं कैसे आप जीत सकते हैं एक brand new iPad Pro और इसका secret है आपकी cricket की knowledge 27 January को India vs New Zealand का cricket match है तो उससे पहले description में दिएवे link से अभी download करिए My11 Circle app को और अपनी team बनाइए इस match के लिए download करके giveaway contest जोईन करिए और जीतिए एक brand new iPad Pro इस contest की fee सिर्फ एक रुपे है और एक contest सिर्फ India vs New Zealand match के लिए ही valid है इस contest को बिल्कुल भी miss मत करेगा क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ हमारे subscribers के लिए है और हमारे दिएवे link से ही activate होगा tournament के हर match day में mega contest जोईन करिए और जीतिए the beast SUV महिंदरा थार अगर ये वीडियो आप India vs New Zealand match के बाद देख रहे हैं तो भी My11 Circle आप को डाउनलोड करके team बनाना मत भूलिएगा क्या पता आप अगले contest में जीच जाएगा इस ये डाउनलोड फ्रम बिलो लिंक और अगले कॉंटस में जीच जाएगा अगर PPF में देखने वाली येवलनेस आपको बॉदर करती है तो आप ये service completely avoid कर सकते हैं क्योंकि ये कहीं से भी mandatory नहीं है हाँ ये करने से आपकी गाड़ी heavy duty damages से vulnerable रहेगी और painting की requirement जादा frequently पड़ेगी पर आपको as a consumer ये choose करना है कि आपके लिए क्या जरूरी है और I would rather say कि आपको क्या चीज जादा bother करती है In short, अगर अपनी गाड़ी पे छोटे मोटे damages आपको बहुत जादा bother करते हैं और आप बार बार उसको painting कराने के hassle में नहीं पढ़ना चाते तो आप PPF ज़रूर कराईए पर अगर PPF पे दिखने वाली yellowness आपको बहुत जादा bother कर रही है तो आप PPF avoid कर सकते हैं पर एक चीज जरूर समझें कि paint भी oxidation की वज़े से yellow turn करता है बस फरक ये है कि paint की इस oxidized layer को हम polish करके remove कर सकते हैं पर ये process हम PPF पे नहीं कर सकते हैं अब discuss करते हैं गाडियों के segments के बारे में अगर आप एक white color की luxury segment car खरीद रहे हैं तो PPF आपके लिए utmost recommended है ये recommendation हम इसलिए देते हैं क्योंकि luxury segment cars पे होने वाले damages को repair करना या उनको paint करना बहुत जादा costly रहता है और इन गाडियों को handle करना भी comparatively काफी difficult रहता है पर अगर आप एक media lower segment car खरीद रहे हैं जो की white color की है तो आप PPF को avoid करके ceramic या फिर graphene surface protection coatings में से कोई भी product choose कर सकते हैं बट please make sure कि आपको कौन से factors पे compromise करना पड़ेगा जो कि हमने last 2 point पे discuss की हैं अगर आप चाहें तो वापिस वीडियो को rewind करके वो 2 points देख सकते हैं Lastly and most importantly आपको choose करने चाहिए है अच्छे service providers जो knowledge रखते हों उन services and products के बारे में जो वो आपको offer कर रहे हूँ और साथी साथ आपको opt करने चाहिए है reputed brands के paint production films अब of course यह आपको low grade TPH and PVC PPF products से expensive लगेंगे पर branded products लेने के अपने फाइदे होते हैं brands and companies invest करती हैं research and development पे ताकि वो एक अच्छा problem free product आप तक पहुचा सकें और क्योंकि इन products पे इन companies का reputation rely करता है तो they always try to give you a good product and they stand by it ऐसे ही कुछ reputed brands जिनके products हम खुद अपने store पे भी use करते हैं वो हैं expel, stack, lumar, hexis, garware among many other brands तो अगर आप as a consumer अपनी गाड़ी पे कोई भी brand का product apply करने वाले हैं तो please make sure कि आप उस brand और उस product के बारे में research करें और फिर ही decision बनाईए कि आप कौन सा product choose करते हैं PPF पे दिखने वाली yellowness इतनी prominent नहीं होती है और white cars पे ये yellowness जादा noticeable तब होती है जब आप PPF को remove करें या किसी भी panel के PPF को replace करें मेरे professional opinion में Indian conditions में चनले और maintain करे जाने वाली cars पे PPF की सख जरूरत होती है but since it is an expensive service and a high cost product तो आप as a consumer अपने budget के हिसाब से decide कर सकते हैं that PPF is the product for you or not मैं उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको किसी भी तरीके से helpful लगा हो और अगर आप भी अपनी white color की car पे paint protection services avail करने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपको एक better product choose करने में help करेगा comment section में हमें जरूर बताएगा कि इस Mercedes EQS पे किया हुआ PPF application आपको कैसा लगा और इस गाड़ी की final looks आपको कैसी लगी ब्रोडो मोड़ी में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैं आप से मिलूँगा अगले वीडियो में Thank you ूप अपको कैसी लगी में झाल झाल और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियेगे लिंक से माइलेवन सर्कल अप को डाउनलोड करना मद भूलियेगा आज ही टीम बनाईए इंडिया वसिस न्यूजलिंड मैच के ले और जीते एक ब्रांड न्यू आइपाइड प्रो दोनलोड फ्रोम गिवन लिंक विन अब्रांड न्यू महिंदर अधार और जिए 20% extra cash on first deposit कि झाल कि अवाइड प्रोम थाइड प्रोम थाइड है